प्रिवन आप सब्दा स्वागत है आप दे अपने यूट्यूब चैनल खोशी हनुशर्मा दे विच आज दी वीडियो जो है काफे ज़्यादा इंपोर्टन्ट है उन्हा सब स्टूरेंट्स दे लेई जड़े की पंजाब गौर्मेंट एक्जाम्स दी प्रप्रेशन कार रह दो दे जीके पार्ट दे ले एकक्वेशन स्वाट दे ले बहुत ही जादा इंपोर्टन रहेंगे जो इदी आपाफ 500 इस सेरीज फूरी करांगे जेदा एफस्ट पार्ट है जेदे विच आपा फिफ्टी प्लस इंपार्टन्ट पंजाब जीके दे वान लाइनर क्वेशन करांगे सो शुरू कर लेंदें आज दा वीडियो जड़ा साथा फर्स्ट क्वेशन है ओ है डियूरिंग दा महाभारता पेडियर्ड पंजाब वास नोन ऐस ठीक है सो जड़े क्वेशन ने अपा इंग्लिश दे पंजाबी दोनो लैंग्वेजिस विच करांगे क्योंकि काफ पंजाब नू पंजाब नू पंजनद दे नामनाल जाने आ जान्दा सी महाभारत काल दे दोरान सो एक क्वेशन काफी इंपोर्टेंट है ते एक्जाम से विच अक्सर पुच्या जान्दा है सेकंड ग्वेशन है उस व्यक्ति दाना दसो जो दाड़ी वाली मदट ऐसा क्या जान्दा है दाड़ी वाली मदर ट्रेसा पगत पूरन सिंग जीनू दाड़ी वाली मदर ट्रेसा क्या जान्दा है तो इदार राइट आंसर है पगत पूरन सिंग दाड़ी वाली मदर ट्रेसा पगत पूरन सिंग जीनू क्या जान्दा है अगला ग्वेशन है मुखलिसपुर दाना बंदा सिंग बहादुर ने बदल के रख्या सी मुखलिसपुर वाज रेनेम्ड बाई बंदा सिंग बहादुर एस सो बंदा सिंग बहादुर जी ने मुखलिसपुर दे नाम नू चेंज करके की कर दिता So, लोहगड एदा नाम रख दिता गया So, एदा नाम जो सी पहला मुखलिस पूर सी जेदा नाम बदल के लोहगड कार दिता गया Question number fourth है What was the original name of Bandha Singh Bahadur? Bandha Singh Bahadur जी दा असली नाम की सी Bandha Singh Bahadur जी दे असली नादी गल करिये ता इना दा असली ना सी लचमन दास Bandha Singh Bahadur दा असल नाम सी लचमन दास Next question है Vazir Khan was defeated by Bandha Singh Bahadur at the battle of So, Bandha Singh Bahadur द्वारा Vazir Khan नू हरादिता गया सी Vazir Khan दी किस लडाई विच Bandha Singh Bahadur तो हार हुई So, Vazir Khan दे Bandha Singh Bahadur दे विच लडाई होई सी जेदे विच वजीर Khan दी हार होई सी Bandha Singh Bahadur तो तो लडाई केडी सी जेदे विच वजीर Khan दी हार होई सी ओ लडाई सी चपड चेड़ी दी सो एक question बहुत ही ज़्यादा important है चपड़ चिड़ी दी लड़ाई सो तुसी detail दे विचवी नू ज़रूर पाड़ सकते हो एक बार चपड़ चिड़ी दी लड़ाई बरे इस विच वजीर खांदी हार होई सी विच movement वास founded बाबा राम सिंग बाबा राम सिंग ने केड़ी लहर दी सापना किती सी बाबा राम सिंग जी दे द्वारा नामधारी लहर दी सापना किती गई बाबा राम सिंग जी ने केड़ी लहर दी सापना किती सु इदा right answer है नामधारी लहर next question है the second holocaust is known as सो लड़ा सेकंड कल्लू कारा होया सी होलू कास्ट होया सी उन्नू की की क्या जन्दा है सो उसनू क्या जन्दा है वड़ा कल्लू कारा सो दो कल्लू कारे सी एक छोटा कल्लू कारा ते एहे है वड़ा कल्लू कारा जेनू सेकंड होलू कास्ट भी क्या जन्दा है दल खालसानू दो पागा देविच बंडिया गया दल खालसा वाज ओर्गनाइजड इंटू टू सेक्षन्स दल खालसानू दो पागा देविच बंडिया गया सी जे देविच एकसी बुढधा दल ते दुज्जा सी तरुणा दल बुढधा दल ते तरुणा दल दो दल सी बुढ़ा दल ते तरुना दल आलू वालिया मिसल दी स्थापना किना द्वारा किती गई सी आलू वालिया मिसल वास फाउंडड बाई जेकर असी आलू वालिया मिसल दी गाल करियें ता एह मिसल जस्सा सिंग आलू वालिया जी दे द्वारा स्थापित किती गई सी या इना द्वारा फाउंड किती गई सी आलू वालिया मिसल दी स्थापना जस्सा सिंग आलू वालिया जी दे द्वारा किती गई अगला question है बंदी छोड़ दिवस किस हिंदू त्योहार दिनाल मेल खानदा है जिकर असी बंदी छोड़ दिवस दिकल कर दियां तो आखो एक हिंदू त्योहार दिनाल मेल खानदा है जो है दिपावली सो दिपावी वाले दिन बंदी छोड़ दिवस भी मनाया जान्दा है ठीके जी नेक्स्ट क्वेश्चन है महाराजा रंजी सिंग बिलॉंग टो विच मिसल सो एक क्वेश्चन भी काफी जदा इंपोर्टन्ट है ठीक काफी बच्चन विदा आंसर पाता भी होएगा कि जो महाराजा रंजी सिंग जी सी ओ किस मिसल नाल समंदरा कदे सी महाराजा रंजी सिंग जी शुकर चकिया मिसल दे नाल समंदरा कदे सी इधर राइट आंसर है शुकर चकिया मिसल महराजा रंजी सिंग जी दे पितादा नाम की सी महराजा रंजी सिंग दे पितादा नासी सर्दार महा सिंग सर्दार महा सिंग महराजा रंजी सिंग द्वारा ताज पोशी कित्ती गई सी महराजा रंजी सिंग वाज क्राउंड बाई सो महाराजा रंजी सिंग जी दी ताजपोशी किना द्वारा कितनी गई सी? किना ने महाराजा रंजी सिंग दी ताजपोशी कितनी सी? उन्हादा नाम है श्री साहिप सिंग बेदी शिरी साहिप सिंग बेदी जी ने महराजा रंजी सिंग जी दी ताजपोशी किती सी लेक और बुजियर चंडीगर्ड दा आर्किटेक्ट कित्थो दा नागरिक सी सो लेक और बुजियर जड़ेकी चंडीगर्ड दे आर्किटेक्ट सी वो कित्थो दे नागरिक सीगे से विछ repeat हुंदाए प्रिविस पेपर से विच ते जह कर तुस्सी पंजाब जी के चंगी तरा पाड़ रेओ तो ऌन्व हरी क्वेशन जो आये ही आन्दा होना चाहिदा है लाला लाजपतराय लाला लाजपतराय वस्जो जाने जान्दे लाला लाजपत्राय जी नूं पंजाब केसरी केहा जान्दा सी महराज रंजी ईसिंग जी दी ताजपोशी कदो हुई तक्त श्री पतना साहिब अते तक्त श्री हजूर साहिब दी उसारी करवाई गई सी एक क्वेशन भी अक्सर पेपर से विच आंदा है बहुत ही जादा इंपोर्टन्ट क्वेशन है तक्त श्री पतना साहिब अते तक्त श्री हजूर साहिब दी उसारी महाराजा रंजेद सिंग जी दे द्वारा करवाई गई सी तो तक्त श्री पतना साहिब अते तक्त श्री हजूर साहिब दी उसारी महाराजा रंजेद सिंग दे द्वारा करवाई गई सी कुक्का लहर दा मुड़ी कौन सी बाबा बालक सिंग जी कुक्का लहर दे मुड़ी सन बाबा बालक सिंग जी पर जो बाबा बालक सिंग जी दे चेले सी ठीके जी सो इदार फर्स्ट आंसर तो अटा बाबा बालक सिंग जी होना चाहिदा है नेक्स्ट क्वेशन है पंजाब दे विच कुल जीले किनने हन ये पंजाब दे विच इस टाइम चे 23 जीले हन सो जड़ा लेटेस्ट बनेया सिगा ओ तुसी मैंनों कमेंट करके दसना है कि लेटेस्ट केड़ा जीला बनेया पंजाब दे विच नेक्स्ट क्वेशन है क्वेशन नमबर ट्वन्टियत कि साल पंजाब दी पंजाब दी सरकारी पाशा अलानिया गया इन विच एर पंजाब दी डिकलेर्ड एज अफिशिल लेंगवेज ऑफ पंजाब पंजाबीनु पंजाब दी सरकारी पाशा कदो अलान्या गया सी सो इदा राइट आंसर है 1968 विच 1966 दे विच ही पंजाबीनु पंजाब दी सरकारी पाशा अलान्या गया सी Next question है question number 21 Which is the largest international airport in Punjab पंजाब दा सब्तो वड़ा अंतराश्ट्री हवाई अड़ा केड़ा है राजा सांसी अमरिसर इदा राइट आंसर है पंजाब दा सब्तो वड़ा अंतराश्ट्री हवाई अड़ा largest पंजाब दा सब्तो वड़ा अंतराश्ट्री हवाई अड़ा है राजासंसी अम्रिसर गल कर रहे हैं कि अवनेया जानफे है ठीक है जी ओधा नेम भी अपर बहकर है गुरुराम दास इंटरनेशनल एःपोर्ट इस एःपोर्ट नू शिरी गुरु राम दास जी दे नाम नाल जाने आ जान्दा है गुरु राम दास इंटरनेशनल एरपोर्ट जो की सिचुएटेड है राजा सांसी अमरे सर्विच विशव बैंक अनुसार वपार कर ली सब तो असान शहर केडा है वर्ल्ड बैंक दे अकॉर्डिंग ली पंजाब दे विच केडे राज दे विच तुसी इजी ली बिजनस काड सक देओ से दर आइट आंसर है लुदियाना लुदियाना दे विच लुदियाना एक मोस्ट पॉल्यूटेड से टीवी है ते नाल ही नाल वपार कर ली सब तो बदिया है ओल्ड नेम ओफ पंजाब जेकर पंजाब दे पुराणे ना दी गल करियें कि पंजाब दा पुराणा ना की सी सो पंजाब दा पुराणा ना जो सी हो सब्द सिंदू भी सिगा ठीके जी पंजाब दा पुराण ना की रहा चुक्का है सब्द सिंधु एक वेस्चन वी बहुत ही जादा इंपोर्टन्ट है ते एक्जाम से विच बहुत वार रिपीट हुंदा है ठीके जी डैश is also known as हिंद दी चादर सो केड़े गुरु जी नू हिंद दी चादर वी केया जान्दा है सो इधा राइट आंसर काफी स्टोंट्स नू पता ही होवेगा शिरी गुरु तेक बहादुर जी नू शिरी गुरु तेक बहादुर जी नू हिंद दी चादर वी केया जान्दा है विच गुरु इज नोन एज शहीद्धा देज सर्ताज उन कालकारनाई वजो क्योने गुरू साहिबान जीनू ढ़ाने जेन्ता है विच गुरु इतली सिर्धान देजु जेनाननू शहीद्धा देज सर्ताय क्यें चांदा है शिरी गुरु अर्जुन देव जी दा मोस्ट पॉल्यूटेट सिटी इन पंजाब जिवें कि आपा पहला वी गाल कार चुकियां कि पंजाब दा सब तो वद प्रदूशित शहर केडा है सोई है लुदियाना अगला क्वेशन है क्वेशन नमबर 28 सिख विरास्ती कंप्लेक्स तियार किता गया है सिख हेरिटेज कंप्लेक्स हैस बिन डिवेल्प्ड एट सिख हेरिटेज कंप्लेक्स सो काफी स्टोंस नू पता ही होगा इदा अंसर शिख विरास्ती कंप्लेक्स नू किते तियार किता गया है किते बणवाया गया है दा राईट आंसर है अनंदपुर साहिव सिख विरास्ती कंप्लेक्स नू अनंदपुर साहिव खे बनाया गया है वत इज musicul name of the Indian poetess to get the जन पीठ अवाड जनपीट अवार्ड प्राप्त करण वाली पार्थी कवित्री जे पोईटस दी गल करिए अमरिता पृतम जी नू जनपीट पुरुसकार नाल नवाजिया गया है यह राइट आंसर है अमरिता पृतम जन्रपीड पुरुसका प्राप्तकरणवाली पार्ती कवित्री दा नाम की है अमरिता पृतम अगला क्वेशन है वो वास्ट गवर्नर ओफ दे स्टेट ऑफ पंजाब एक वेशन दा अंसर सारे बचे नू पता होना जरूरी भी है ते तब बेसिक क्वेशन है की से सारे नू पता ही हुवेगा जड़े काफार टाम तो परपuftेरेशन कार बह्या कि पंजाब स्टेट देव पहले गवर्नर दा नाम की सी चंतुलाल दृवेधि चंतुलाल माधावलाल दृवेधि या चंतुलाल दृवेधि पहले अकाली चीफ मनिस्टर दा नाम बुच्छा गया है अगला question है एक questions जड़े ने एक questions काफी students नू आन्धे भी होगे सो इना तो अड़ी रवीजन भी हो जाएगी, कई बच्चे अनू नहीं आंदे, उना अनू जो इना दी नॉलेज हो जाएगी, ठीक है जिते ये वो क्वेशन है, जड़े की सदा बहार ने, मतलब हर बार तो अनू एक्जाम से विच देखनू मिल देया, चाहिया कि नहीं पु वो बिकेम दा फर्स्ट चीफ मिनिस्टर अफ पंजाब अट दे टाइम अफ इंडेपेंडेंडेंस इन नाव पुच्छा गया है, पंजाब दा पहले मुख्य मंत्री कौन से गे, उना नाम सी डॉक्टर गोपी चंद भारगव जी सदे पहले मुख्य मंत्री सी पंजाब द गोपी चंद भारगव जी, नेम दा फोर स्टेट्स फिद विच पंजाब शेर्स इस बॉर्डर, सो पंजाब दा बॉर्डर जी में कि सार्या नू पता है कि पंजाब दी हाद जो है, वो चार राज्या दे नाल लग दी है, वो चार राज केड़े केड़े ने एदी इन्फ और मेशन विए बेसिक नॉलेज है, सो पंजाब दे विच रंदेया था इनी बेसिक चीजां पता होनिया चाले दिया ने, पंजाब दा बॉटर लग दाए, चार स्टेट्स दे नाल, हर्याणा, हिमाचल परदेश, जम्मू कश्मीर दे राजस्थान, सो दा राइट आंसर क हातों, सो यह राइट आंसर है एक सो स्तारा, वान वान सैवन इदा राइट आंसर है, वाट वस जो ओरिजनल नेम ओफ गुरु अंगर देव जी, जो की उन्हादा फर्स्ट नेम पुच्छा गया है कि उन्हादा ओरिजनल नेम की सी, उरिजनल नेम उन्हादा सिगा भाई कहना जी भाई लहना तो बाद ननू नाम दित्ता गया गुरु अंगत देव जी सो ए सड़े सिखा दे सेकंड गुरु सन शिरी गुरु अंगत देव जी अगला क्वेशन है हजूर साहिब सिचुएटेड एड द बैंकोविच रिवर सो हजूर साहिब बारे अपा उपर पाड क्या है हां तक्त शरी हजूर साहिब एक केड़ी नदी दे किनारे ते बनाया गया है कि जी जड़ा तक्त शरी हजूर साहिब है एहे गुदावरी दे किनारे ते सिचुएटेड है गुदावरी दे किनारे ते बनाया गया है तक्त शरी हजूर साहिब सो एक्वेशन भी बहुत ही ज्यादा इंपोर्टन्ट है कि तक्त श्री हजूर साहिब कि थिबनवाया गया है गुदावरी नदीदे कंडे थिबनाया गया है सिख फ्लैग इस नोन है सो जड़ा सिखा दा फ्लैग है चंड़ा है उन्नों किसना अनाल जाने जान्दा है सिखा दा फ्लैग है उसनों निशान साहिब किया जान्दा है सिखा दे फ्लैग नों कि किया जान्दा है निशान साहिब हू कमपोज्ड अनन्द साहिब सो अनन्द साहिब दी रचना केड़े गुरु जी द्वारा किती गई अनन्द साहिब दी रचना किती गई गुरू अमर्दास जीदे द्वारा अनन्द साहिब दी रचना किती गई गुरू अमर्दास जीदे द्वारा सो तुसे इमें भी याद राख सकते हैं कि अनन्द साहिब ए तो स्टार्ट है तो श्री गुरु अमर्दाजी दा नाम भी ए तो स्टार्ट है सो इस तरह जेकरतों नूँ याद नहीं हो रहा था ए ट्रिक है क्या जी वैसे दा काफी स्टून्स नूँ पता होवेगा सो अनन्द साहिब दी रचना श्री गुरु अमर्दाजी दवारा किती गई श्री गुरु हर क्रेशन जी वा सन ओफ सो श्री गुरु हर क्रेशन जी किना दे बेटे सन सो इना दा नाम है श्री गुरु हर राय जी शिरी गुरु हर क्रेशन जी शिरी गुरु हर राय जी दे सपुत्तर सन शिरी गुरु हर क्रेशन जी शिरी गुरु हर राय जी दे सपुत्तर सन इन विच प्लेस वास गुरु तेग बहादुर जी वास पॉर्ण इन विच प्लेज वाज गुरु गोबिन सेंग जी इनू कैदी बनाके रख्या गया सी गुरु गोबिन सेंग जी नू कैदी बनाके रख्या गया सी गुरु गोबिन सेंग जी नू कैदी बनाके इधा राइट आंसर है मुगल किंग कौन सी मुगल किंग दा नाम सी जहांगीर जहांगीर ने शिरी गुरु हर गोबिन सेंग जी नू बंदी बना के रख्या सी नेम द एंपररार उग्ट सी गुरू तेग बहदुरुजी एग्जेकूटेड सद्फ सिख गुरु श्रीगुरु तेग बहदुरुजी सन् सिख दे नौबे गुरु उनह नू शहिद्दी केदे हुकुमा कारण दित्ती गई सी ठीके जी उनों शहिद्धी प्राप्त हुई सी औरंग जेब दे हुकम सी जो की मुगल बार्शा सी औरंग जेब ओ दे हुकमा दे कैन दे ही शीरी गुरु ते एक भादुर जी नों शहिद्धी दित्धी गई सी क्वेशन नमबर 44 दा राइट आंसर है औरंग जेब वाज जन दे आपने नेक्स्ट क्वेशन वाल इन विच लेंगवेज इस जफर नामा रेटन जड़ा जफर नामा है जड़ा पत्र सीगा जफर नामा ओ केडी पाशा दे विच लिख्या गया सी जफर नामा दे जेकर आपा गाले करीए ता ओहो जो सी परसियन लेंगवेज दे विच जनू अपा पंजाबी दे विच फार्सी केंदे यां जफर नामा केड़ि पाशा दे विच लिख्या गया सी फार्सी दे विच लिख्या गया सी इना दा नाम है माता खीवी जी इना दा नाम है माता खीमी जी विच गुरू established अमरिसर अमरिसर दी स्थापना केड़े गुरु जी ने किती अमरिसर दी स्थापना शिरी गुरु राम दास जी द्वारा किती गई केड़े गुरु जी ने established किता अमरिसर शहर नू राइट आंसर है शिरी गुरु रामदास जी आधी ग्रंथ इस आधी ग्रंथ नू होर केड़े नानाल जाने जन्दा है आधी ग्रंथ नू पोथी साहिब भी क्या जन्दा है यह question आ सकता है कि पोथी साहिब नू होर केड़े नानाल जाने जन्दा है सो जब पोथी साहिब आया तो आधी ग्रंथ, आधी ग्रंथ पुच्छा गया है ता है राइट आंसर पोथी साहिब Who was the first head ग्रंथी of हरमंदर साहिब? So जड़े बाबा बुड़ा जी सिगे ओहो पहले ग्रंथी बने हरमंदर साहिब देविच हरमंदर साहिब देविच पहले ग्रंथी केड़े सी पहले ग्रंथी कौन सी गे? बाबा बुड़ा जी सो एक क्वेशन जो है काफी बार अग्जाम से विच पुच्छा गया है ते बार बार पुच्छा जान दा है मतलब काफी टाइम आया विच उक्के ने वले क्वेशन ते आंधे भी रन्दे नी कैजी? बाबा बुड़ा जी How many pages does गुरु ग्रंथ साहिब जी कंटेंड? शो श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी देविच किनने पन्ने ने टोटल? एक वेशन भी इंपॉर्टन है गुरु ग्रंथ साहिब जी देविच श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी देविच टोटल पन्ने दी संख्या है 1403 ऐधी गुरंथ गुरु ग्रंथ साहिब जी collected काफ़ी देख्या है शो आप़ अगली वेइडियो देविच कराँए कवर आज अपा में इन वान लाइनर कुएशन जड़े काफी ज Lucy जादा इंपॉर्टन है ओही गवर करदे पहें यां याजी डेटेल दे विच नहीं कर रहें क्योंकि फिर वीडियो काफी लंबी हो जान दिया हूँ कमपाईल्ड आधी गरंथ आधी गरंथ दा संकलन किस ने किता ठीके जी, आधी गरंथ दा संकलन शिरी गुरू अर्जुन देवजी द्वारा कित्ता गया आधी गरंथ दा संकलन किना द्वारा कित्ता गया हुँ कमपाइल्ड आधी गरंथ आधी गरंथ दा संकलन शिरी गुरू अर्जुन देवजी द्वारा कित्ता गया So students, आज दी वीडियो दे विच आपा 50 प्लस क्वेशन, टोटल आपा 52 क्वेशन किते ने आज दी वीडियो दे विच So आपा जो है टोटल 500 क्वेशन करांगे So 500 दे 500 जड़े या ओव मोस्ट इम्पॉर्टन्ट क्वेशन ही करांगे So that जो तुसी कोई भी वेपड़ देओ जे मालो वेपड़ देवीच 15 क्वेशन भी पुच्छे जान देने So तो आड़े 12 माक्स दोदेवीच ओक टोट आई जान मतलब असी इनने इंपॉर्टन्ट क्वेशन करांगे ते जड़े प्रीविएस एक्जाम्स दे विच बार बार रेपीट हुन देया ओही ग्वेशन सापा करांगे So मैंनों उमीद है कि तोनों वीडियो काफी पसंद आई होवेगी जिकर तोनों वीडियो पसंद आई होवे जरूर सब्सक्राइब कर लवो चैनल दा नेम जिमे कि तुसी देखी सकते हो खुशी हनुशर्मा इस चैनल दा नेम है So चैनल सब्सक्राइब कर लवो अपने दोस्ता नाल शेयर कर लवो क्योंकि काफी इंपॉर्टन क्वेशन्स ने ठीके जी So तुसी नाली नाल साड़ा टेलीग्राम चैनल भी जोईन कर सकते हो जेदा नेम है पंजाब एक्जाम सेन 24 by 7 News जेदा लिंक में डिस्क्रिप्शन दे विच भी पादा मांगी नाली नाल कमेंट बॉक्स दे विच भी पिन करदा मांगी ठीके जी बाकी तुसी मेंनों अपने कमेंट लिख के दस्यों कि तो अनूं वीडियो की होज़े ही लगी की होज़े क्वेशन्स तो अनूं लगदा है जे होर सानूं कवर करंदी लोड है ठीके जी अपने कमेंट्स जरूर दस्यों मिल्दे अगली वीडियो देवी साथ तकली दन्वाद